दोस्तो आज से कुछ टेम पहले की बात करें तो आपको 32 इंच का LED TV लेने के लिए ये आपको 20,000 रुपर रखने पड़ते थे लेकिन अगर आप स्मार्ट 32 इंच का LED TV लेना चाते हैं तो आपको रखने पड़ते थे 25,000 रुपर है लेकिन आज की दिन की बात करें तो आपको वो होंगे certified Android LED TVs उनकी price range आपको मिलने वाली है 10,000 के नीचे तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ top 5 smart LED TVs जो की certified Android होंगी और उनकी price range आपको मिलने वाली है 10,000 ये से कम की range में तो दोस्तों आज की वीडियो को बिना skip कीजिए लाज सकते किगा कर लिजेगा आपके इस चैनल को subscribe अगर चैनल को अल्रीडी सब्सक्राइब कर रखा है तो वीडियो को लाइक करना नहीं बुलिएगा तो start करते हैं आज की वीडियो को और बात करते हैं under 10,000 में पहले smart LED TV की वह आती है Xiaomi की तरफ से Xiaomi की MI smart LED TV के दो बेनिट आपको मिल जाते हैं under 10,000 में जिसमें पहला है 4C Pro और second है 4E Pro दोनों ही smart LED TV आपको certified Android मिलेंगे इन दोनों के इंदर patch wall का interface मिलने वाला है quad core का processor मिलेगा आपको 8GB की storage मिलने वाली है 20W का speakers का output मिलेगा इसके अलावा इस LED TV में Bluetooth inbuilt ही है 3 HDMI के port मिलेंगे 2 USB के port मिलेंगे तोनों ही LED TV में chroma cost और Google assistance मिलने वाले हैं अगर बात करें इस LED TV की pricing आपको मिलती है 10,999 रपे की लेकिन अगर आप इससे Amazon से खरीटते हैं और आप SBA का card यूच करते हैं तो आपको 10% का discount मिलेगा plus 1000 का Amazon Pay Balance भी मिलने वाला है MI Smart LED TV 4C Pro के अंदर अगर बात करें flip card की तो flip card में आपको 4A Pro model मिलेगा वहाँ पर आपको access bank या ICIC bank के cards को यूज करने पर ही 10% का discount मिलेगा तो automatically ये LED TV 10,000 से कम prices में आपको मिल जाएगी लेगिन 4C Pro की बात करें तो वह आपको approximate पढ़ने वाली है 9,000 रुपए की अब बात करते हैं second LED TV की वो आती है iFalcon की तरफ से iFalcon एक TCL का ही sub brand है अगर बात करें इस LED TV की तो 32 इंच का इसका price आपको मिलता है 10,400 ने नानुए रुपए अगर आप इसको flip card से क्रीपते हैं तो आपको 10% का instant discount मिलेगा Access Bank या ICAC Bank के cards को यूज करने पर अगर आप किसी another bank का card यूज करते हैं तो आपको flat 500 का discount मिलने वाला है फिर भी ये LED TV आपको 9,999 की पढ़ेगी अब बात करें इस LED TV के specification की तो इस LED TV में भी आपको quad core का processor मिलेगा 1.5 GB of RAM मिलेगी 8 GB के internal storage मिलने वाली है A plus grade का panel यूची रहा है और इस LED TV के अंदर chroma cast और google assistant आपको मिलने वाले हैं speakers की बात करें तो इस LED TV में आपको 16 watt का speakers मिलेगा Micro Dimming का भी option इस LED TV में आपको मिलता है जो की काफी अच्छी smart LEDs में देखने के लिए मिलता है इस LED TV में आपको 2 HDMI के port और 1 USB का port मिलने वाला है चलिए अब बात करते हैं next smart LED TV की वो आती है सान्यों के तरफ से सान्यों के तरफ से काफी अच्छी smart LED TV मिलती है जो की Android-based IPS पैनल के साथ मिलती है अगर बात करें इस LED TV के specification की वो कुछ इस तरह से आपको मिलने वाले हैं इस LED TV में आपको 2 HDMI के port मिलेंगे, 2 USB के port मिलेंगे, quad core का processor मिलेगा, 20Watt के speakers मिलेंगे ये LED TV, ChromaCast और Google Assistant के साथ आपको मिलती है अगर बात करें इस LED TV के पैनल की तो वो आपको IPS का पैनल मिलने वाला है प्रोसेसर की बात करें तो इस LED TV में भी आपको quad core का processor मिलेगा अगर बात करें प्राइजिंग की तो इस LED TV का प्राइज आपको Amazon पर मिलने वाला है 11499 रुपे का लेकिन अगर आप SPA के cards का यूज करते हैं तो आपको 10% का instant discount मिलेगा और साथ इसाथ आपको Amazon Pay Balance में 100 रुपीज का cashback भी मिलने वाला है तो कुल मिलाकर यह LED TV approximate 10,000 के आसपस आपको मिलेगी इसके लावब भी कुछ offers मिलने वाले हैं साथ ही साथ आपको extend brand TV वी वन येर की मिलेगी तो यह LED TV भी 10,000 की प्राइज में एक अच्छस option बन जाता है हमारे लिए चलिए बात करें नेक्स समार्ट LED TV की तो वह आती है Micromax की तरफ सी तो Micromax की समार TV के प्राइज है 11,499 रुपै अगर आप access bank का या ICIC bank का card यूज करते है flip card पर तो आपको 10% का discount मिलने वाला है अगर बात करें इस LED TV की specification की इसके अंदर भी quadcode का processor मिलता है 1GB की RAM मिलती है 8GB की intern store मिलती है 20W का speaker मिलता है इसके लावा Google Assistant और Chromacast inbuilt मिलता है क्योंकि यह LED TV भी certified Android है तो इस करण इसमें भी आपको play store का features मिल जाता है अगर बात करें ports की तो इसमें 2 HDMI की port और 1 USB का port आपको देखने के लिए मिलने वाला है अब बात करें next smart LED TV की जो कि Android certified और price में आपको 10,000 से कम की range मिलेगा उसका नाम है VU की तरफ से VU Ultra Android smart LED TV यह 32 inch का आपको मिलेगा 11,499 रुपए का लेकिन अगर आप SPA के debit या credit card से इसको खरीते हैं तो आपको 10 प्रसकार का instant discount मिलेगा इसके लावा Amazon Pay Balance में आपको 1,000 रुपीज क्रेडिट कर दे जाएगा अगर बात करें इस LED TV के specification की वो कुछ इस तरह से आपको मिलने वाले हैं इस LED TV के अंदर A Plus Grade का panel मिलने वाला है अगर बात करें sound quality की तो 20W का Dolby Audio DTS HD का sound मिलने वाला है इस LED TV में 2 HDMI के port मिलेंगे, 2 USB की port मिलेंगे, 1 GB की RAM मिलेगी और 8 GB के internal storage मिलने वाली है इस LED TV में Google Assistant और PromoCast भी feature आपको मिलने वाला है दोस्तो इस LED TV में Bluetooth connectivity 5.0 यूज की गई है जो कि 22 इंच की LED TV में सबसे बहतर इसी LED TV में यूज की गई है दोस्तो तो आपको इन सभी Android Smart LED TV में से कौन सा Android Smart LED TV पसंद आए मुझे comment करके जरूर बताइएगा अगर आपकी निदर में कोई LED TV है जो 10 दर की प्रेडिर में है और वो है भी certified Android तो उसका नाम भी comment section में जरूर लिखिएगा आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे लाइक अडेस लाइक करके अपना feedback दीजिएगा अपने दोस्तों के शेर किजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा thank you so much have a good day